मैं हूं मोहम्मद सुफियान और आप देख रहे हैं BHARAT SAMACHar. और ड्रीम 11 IPL में अब सिर्फ एक मुकाबला रह गया है और वो है फाइनल का, क्योंकि कल दिल्ली कैपिटल्स ने सनराइजर्स हैदराबाद को हराकर अपने पहले फाइनल में जगह बना ली है। यानी कि पहली बार फाइनल खेलेगी दिल्ली कैपिटल्स की टीम, दिल्ली की टीम। दिल्ली एक लौती ऐसी फ्रेंचाइज थी जो अभी तक IPL का फाइनल नहीं खेली थी। आखिरकार उन्होंने ये सफ़र भी पूरा कर लिया और अब वो अपना कारवां लेकर के दुबई जाएंगे, जहां पर वो भिड़ेंगे मुंबई इंडियंस के साथ। मुंबई इंडियंस 3 बार ऑलरेडी दिल्ली कैपिटल्स को इस टूर्नामेंट में हरा चुकी है, लेकिन जिस तरीके का खेल दिल्ली ने दिखाया है हैदराबाद के सामने, उनका कॉन्फिडेंस ज़रूर बढ़ा होगा और वो अब मुंबई के सामने एक नए रूप में पहुंचेंगे, ऐसी उम्मीद है। कल के मैच की अगर बात करें तो सनराइजर्स हैदराबाद अनफॉर्चुनेटली इस टूर्नामेंट से बाहर हो गई, लेकिन जिस तरीके का खेल उन्होंने दिखाया, जिस तरीके की परफॉर्मेंसेज उन्होंने दी और जिस तरीके से उन्होंने अपने इरादे को कमज़ोर नहीं होने दिया, अगर आप देखें तो उनको टूर्नामेंट शुरू होने से पहले ही बहुत बड़ा झटका लग गया था जब शाकिब अल हसन बैन हो गए थे, वो टीम से चले गए। उसके बाद वो मिचेल मार्श को लेकर के आए, वो पहले ही ओवर में इंजर्ड हो गए, तो दो जेन्युइन ऑलराउंडर्स उन्होंने खो दिए। उसके बाद बीच टूर्नामेंट में केन विलियमसन भी इंजर्ड हो गए। उसके बाद वो टूर्नामेंट के एंड में रिद्धिमान साहा को लेकर के आए, जिन्होंने एक बेहतरीन पारी खेली उनके लिए, 3 मैचों में अच्छे रन बनाए, वो भी इंजर्ड थे, कल के मैच में वो नहीं थे। विजय शंकर एक ऑलराउंडर, जब वो फॉर्म में आने लगे, ऐसा लगने लगा कि मिडिल ऑर्डर को अब होल्ड करने के लिए आपके पास एक अच्छा इंडियन ऑलराउंडर है, तो वो भी इंजर्ड हो गए। उसके बाद जेसन होल्डर ने उस मिडिल ऑर्डर को होल्ड किया, तो काफ़ी सारी परेशानियां। भुवनेश्वर कुमार उनके सबसे बड़े बॉलर, वो भी इंजर्ड हो गए और उसके बाद कमान संभाली टी नटराजन ने, संदीप शर्मा ने। तो इतने बड़े बड़े प्लेयर जब आपकी टीम के इंजर्ड हो जाएं तो आधा हौसला तो आपका वैसे भी कम हो जाता है। लेकिन सनराइजर्स हैदराबाद उन टीमों में से नहीं है। उन्होंने किसी तरीके से बिट्स एंड पीसेस लगा करके अपने मिडिल ऑर्डर को जोड़ा, अपनी टीम को जोड़ा और एक बार फिर से बैलेंस बनाकर इस टूर्नामेंट में ज़बरदस्त वापसी की और प्लस में नेट रन रेट रखकर वो पहुंचे। कोलकाता नाइट राइडर्स, किंग्स 11 पंजाब, जिनमें सुपरस्टार्स की भरमार थी, उनको उन्होंने टूर्नामेंट से बाहर किया और टूर्नामेंट में टॉप 4 में उन्होंने जगह बनाई और नंबर 3 पे रहे, यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर से भी ऊपर। उनके मिडिल ऑर्डर को केन विलियमसन ने संभाल कर रखा था और कल क्या बेहतरीन पारी, एक बार फिर से ऐसा लग रहा था कि केन विलियमसन अकेले हैदराबाद को पहुंचा देंगे फाइनल में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया और कल दिन था मार्कस स्टोइनिस का, जिनकी गेंद पर वो आउट हुए। उसके बाद अब्दुल समद ने बहुत कोशिश की, एक यंगस्टर, और काफ़ी अच्छा बैट फ्लो दिख रहा है अब्दुल समद का। कल उन्होंने पहली बार उनको ऐसी अपॉर्चुनिटी मिली थी हीरो बनने की, वो नहीं बन पाए उस तरीके से, वो मैच नहीं फिनिश कर पाए, लेकिन जो शॉट्स उन्होंने दिखाए थे वो कमाल के थे।
उसके बाद अगर दिल्ली की टीम की बात करें तो दिल्ली की टीम काफ़ी रोलर कोस्टर टूर्नामेंट रहा है उनका, काफ़ी परेशानियां उनको रही हैं। शुरुआत में ऐसा लग रहा था कि शायद 20 पॉइंट लेकर के वो पहुंचेंगे टॉप 4 में, वैसा नहीं हुआ, उनको काफ़ी स्ट्रगल करनी पड़ी। लेकिन जब एक बार टॉप 2 में उन्होंने जगह बना ली थी तो काफ़ी ऐसी उम्मीद थी कि दिल्ली फाइनल ज़रूर खेलेगी, क्योंकि नीचे की जो टीम्स थी सनराइजर्स हैदराबाद और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर, उनको 3 मैच जीत करके पहुंचना था। दिल्ली के पास टॉप 2 में फिनिश करने के बाद एक एक्स्ट्रा मौका था जिसको उन्होंने कल भुना लिया। दिल्ली कैपिटल्स ने कल मार्कस स्टोइनिस को ओपनिंग करने भेजा, यानी अजिंक्य रहाणे अब नंबर 3 पर ही खेलेंगे, क्योंकि विनिंग कॉम्बिनेशन से दिल्ली बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करेगा। मार्कस स्टोइनिस का कल दिन था, उन्होंने एक तेज शुरुआत दी और जो एक पैटर्न बना हुआ था दिल्ली कैपिटल्स का कि 16 पे 2, 25 पे 3, इस तरीके की परफॉर्मेंस कल नहीं हुई। एक अच्छी ओपनिंग साझेदारी हुई। शिखर धवन ने भी बहुत बढ़िया पारी खेली और सिर्फ 67 रन दूर हैं ऑरेंज कैप से, यानी कि अगर फाइनल में वो एक अच्छी पारी खेलकर दिल्ली को एक बढ़िया शुरुआत देते हैं तो ऑरेंज कैप चली जाएगी शिखर धवन के पास। तो एक अच्छा मैच देखने को मिलेगा मुंबई और दिल्ली के बीच। लेकिन फिलहाल दिल्ली जश्न में डूबा हुआ है क्योंकि वो खेल रहा है अपना पहला IPL final और उनकी टक्कर है डिफेंडिंग चैंपियंस मुंबई इंडियंस।